Lockdown e Pathshala DC Ramgarh में आपका स्वागत है। मैं निर्मला कुमारी, पीजीटी बायोलॉजी, फिर से आपके साथ हूँ। प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने एयर पॉल्यूशन पढ़ा था। आज का हमारा टॉपिक Noise Pollution है। इंडिया में air pollution and control of pollution act 1981 में लाया गया था और 1987 में इसमें संशोधन करके Noise Pollution को जोड़ा गया। यानी 1987 में नॉइज़ को एज एन एयर पॉल्यूटेंट समझा गया और ये रिस्पॉन्सिबल है एयर पॉल्यूशन के लिए। नॉइज़ क्या है? Noise is undesired high level of sound. अभी अभी आपने जो बैकग्राउंड में इरिटेटिंग हॉर्न पोपो का आवाज़ सुना, वह क्या है? Noise Pollution है। तो साउंड पॉल्यूशन क्या है? Undesirable high level of sound जो इरिटेट करता है, अनकंफर्टेबल फील कराता है। जब भी कोई फंक्शन होता है तो हम लोग अपनी खुशी को जाहिर करने के लिए लाउड स्पीकर या डीजे यूज़ करते हैं। तो इस से क्या होता है? Noise Pollution होता है। तो इस नॉइज Noise Pollution का साइकोलॉजिकल एंड फिजियोलॉजिकल इफेक्ट पड़ता है ह्यूमन पर। साइकोलॉजिकल मतलब सरदर्द हो सकता है, स्ट्रेस हो सकता है, बेचैनी हो सकता है, नींद में कमी हो सकती है। और फिजियोलॉजिकल मतलब कान के पर्दे भी फट सकते हैं या व्यक्ति ऊंचा सुन सकता है। The bigger the city, the bigger the function, the greater the noise. बड़े बड़े शहरों में बड़े बड़े फंक्शन होते हैं, तो इस बड़े बड़े फंक्शन में बड़े बड़े नॉइज़ होते हैं, Noise Pollution होता है। Source of noise pollution, noise pollution का क्या सोर्स है? एयरक्राफ्ट्स, जेट प्लेन, रॉकेट्स। ऐसा माना जाता है एयरक्राफ्ट, जेट प्लेन, रॉकेट से 150 डेसिबल से भी अधिक साउंड निकलता है, जो कान के पर्दे यानी ईयर ड्रम को परमानेंटली डैमेज कर देता है। इस प्रकार व्यक्ति की सुनने की क्षमता सदा के लिए नष्ट हो सकती है। डेसिबल क्या है? डेसिबल यूनिट ऑफ साउंड है। इसके द्वारा जो होता है हम साउंड को मेज़र करते हैं। 80 डेसिबल से ऊपर के साउंड को हम Noise Pollution कहते हैं। 80 डेसिबल से अगर ज़्यादा साउंड है तो उसको हम लोग ऐसे Noise Pollution के रूप में कंसिडर करते हैं।
इंडस्ट्रीज़ इंडस्ट्रीज़ में हैवी मशीन्स होते हैं, जनरेटर लगे होते हैं, तो ये सभी क्या करते हैं, high level of sound create करते हैं। लाउड स्पीकर, जब भी कोई फंक्शन होता है, वेडिंग होता है या कहिए सो भाषण हो रहा है पब्लिक प्लेस पे, तो लाउड स्पीकर लगा देते हैं, तो ये सब जो होता है सोर्स है Noise Pollution का। व्हीकल्स, गाड़ियाँ, गाड़ी में हॉर्न लगे होते हैं। हम लोगों की आदत है अननेसेसरी हॉर्न बजाने की, या आप कल्पना कीजिए आप रोड जाम में फंसे हुए हैं, सब तरफ से हॉर्न की आवाज़ आ रही है, तो ये गाड़ी जो होता है सोर्स है Noise Pollution का। म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट, अगर म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट को बजाया जा रहा है और उस, उसकी इंटेंसिटी काफ़ी ज़्यादा है तो यह भी सोर्स होगा Noise Pollution का। होम अप्लायंसेस, बहुत सारे होम अप्लायंसेस जैसे mixie, washing machine, hair dryer, ये सभी क्या साउंड प्रोड्यूस करते हैं, जो इरिटेटिंग साउंड होता है। Effect of noise pollution, damage ear drum, हमारे ईयर ड्रम यानी कान के पर्दे डैमेज हो सकते हैं। आपके जो ईयर ऑसिकल्स हैं, मेलियस, इनकस, स्टेपिस, वो डैमेज हो सकते हैं। व्यक्ति परमानेंटली बहरा हो सकता है। स्लीपलेसनेस, नींद नहीं आएगी, तो नींद अच्छी तरह से नहीं आएगी तो डाइजेशन अच्छा से नहीं होगा, डाइजेशन अच्छा से नहीं होगा तो थकान व्यक्ति को लगेगा, थकान लगेगा तो व्यक्ति थका थका फील करेगा। Increased heart beat, altered breathing pattern, कभी कभी लगता है डीजे बज रहा है तो हमारे, हमारा सांस या हार्ट बीट जो होता है उसी डीजे के रिदम पर बीट कर रहा है। स्ट्रेस, व्यक्ति को सरदर्द होगा। तो ये सब कुछ इफ़ेक्ट हैं Noise Pollution के। Control of noise pollution by using sound absorbent material in industries. जो इंडस्ट्रीज़ के अंदर शोर हो रहा है मशीनों की वजह से, तो वो शोर बाहर ना जाए तो हम लोगों को साउंड एब्जॉर्बेंट मटेरियल यूज़ करना पड़ेगा। उसी तरह सिनेमा घर, सिनेमा घरों में आप लोगों ने देखा होगा, सिनेमा हॉल के अंदर साउंड होता है, लेकिन सिनेमा हॉल के बाहर साउंड नहीं होता है। तो कुछ उस तरह का मटेरियल यूज़ करना होगा जो साउंड को एब्जॉर्ब करते हैं। ऐसा समझा जाता है कि पेड़ जो हैं, ट्रीज़, साउंड को एब्जॉर्ब करते हैं। नीम और अशोक ट्रीज़ साउंड को एब्जॉर्ब करते हैं। हॉर्न फ्री जोन, हॉस्पिटल है, स्कूल है, तो ये सब एरिया को हॉर्न फ्री जोन घोषित किया जाना चाहिए। अनावश्यक हॉर्न नहीं बजाना चाहिए। Permissible level of crackers and of loud speaker, पटाखे में ज़्यादा आवाज़ नहीं होने चाहिए, ऐसा बनाया जाए और कठोर नियम बनाए जाएं। लाउड स्पीकर के लिए एक समय सीमा तय की जाए। कई शहरों में है कि रात दस बजे के बाद से आप लाउड स्पीकर नहीं बजा सकते हैं। सुबह सात बजे या छः बजे के पहले आप लाउड स्पीकर नहीं बजा सकते। तो इस तरह का तरह का समय सीमा तय की जानी चाहिए लाउड स्पीकर के लिए और साथ ही साथ वॉल्यूम को भी कम रखा जाना चाहिए। इस तरह से इस वीडियो में हम लोगों ने जाना Noise Pollution क्या है, यह कैसे होता है और इसके प्रिवेंटिव मेज़र क्या हो सकते हैं, यानी कठोर कानून बनाकर बनाकर और इसे लागू कर साउंड पॉल्यूशन से अपनी रक्षा हम कर सकते हैं। Thank you.